नमस्कार दोस्तों, आज Computer Science का हमारा जो आठवां सेशन है, इसमें आज हम पढ़ने वाले हैं मेमोरी के बारे में। मेमोरी कौन-कौन सी टाइप की मेमोरी होती है, मेमोरी होती क्या है, मेमोरी की स्टोरेज यूनिट क्या होती है। तो देखिए, स्टोरेज यूनिट का आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले स्टार्टिंग में हम बात करेंगे स्टोरेज यूनिट के बारे में, और मेमोरी कौन-कौन सी टाइप की होती है, रैम रोम क्या होते हैं, ई रोम क्या होती है, पी रोम क्या होती है, ई ई पी रोम क्या होती है, हार्ड डिस्क क्या है, फ्लॉपी क्या है, सी डी डी वी डी क्या होती है, रैम कितने टाइप की होती है, ये सारे डिस्कशन आज हम करने वाले हैं। कैश मेमोरी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, और आपके एग्जाम में क्वेश्चन जो पूछा जाता है और जो कई बार पूछा गया है वो है स्टोरेज यूनिट जो है। तो मेमोरी की जो स्टोरेज यूनिट है, किलोबाइट, मेगाबाइट, ये जो गीगाबाइट वाला जो है ये पोर्शन जो है, ये आपके लगभग सब जगह पूछा गया है, आपके एग्जाम में आया हुआ है। आप क्वेश्चन पिछले साल के जब क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो आपको लगेगा कि ये स्टोरेज यूनिट वाला सवाल ये जो है ये पूछा गया है। तो सबसे पहले इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद आगे की बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मेमोरी के बारे में। मेमोरी होती क्या है? मेमोरी का मीन्स होता है कि जैसे इंसान में क्या होता है, याददाश्त होती है। इंसान क्या करता है, अपने डेटा को रिमेंबर करके रखता है। ऐसे ही हमारे Computer में जब हम डेटा को, किसी भी चीज़ को, इंफॉर्मेशन को सेव करके रखते हैं, तो जिस लोकेशन पे जहाँ पे हम सेव करते हैं उस डेटा को, उसे हम क्या बोलते हैं, मेमोरी कहते हैं। ठीक है, मेमोरी का मीन्स स्टोरेज करने के लिए, किसी चीज़ का कोई डेटा को स्टोर करने के लिए जो हमारा कंटेनर है वो क्या है, मेमोरी होती है। तो देखिए, सबसे पहले हम उसकी स्टोरेज यूनिट की बात करेंगे कि मेमोरी में किसको नापा, कैसे मापा जाता है, स्टोरेज कैपेसिटी क्या होती है। स्टोरेज कैपेसिटी का मीन्स होता है कि किसी डिवाइस में संग्रहित किए जाने वाले डेटा की अधिकतम मात्रा को उसकी संग्रहण क्षमता कहा जाता है। कोई डिवाइस है, उसमें मैक्सिमम कितना डेटा स्टोर किया जा सकता है, उसकी जो कैपेसिटी होती है उसको हम स्टोरेज कैपेसिटी कहते हैं। स्टोरेज कैपेसिटी का मीन्स होता है कि एक डिवाइस में कितना मैक्सिमम डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। जैसे सीडी होता है, कॉम्पैक्ट डिस्क, उसमें 700 एमबी का डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। डीवीडी होता है 4.7, 4.7 जीबी, तो 4.7 जीबी का डेटा हम इसमें स्टोर कर सकते हैं। तो अब हमें ये समझना है कि ये केबी, जीबी, एमबी ये होती क्या है। ये जो यूनिट्स हैं, इन यूनिट्स में से काफ़ी सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं, समझते हैं कि यूनिट होती क्या है। सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो होती है मेमोरी की वो क्या होती है, बिट होती है। सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है, बिट होती है। तो हम बात करते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने मेरा नाम लिखा जय, अब मैं चाहता हूं कि हमारा, मेरा ये जो नाम है, ये नाम Computer में अगर मैं स्टोर करना चाहूं तो कितने बाइट की मेमोरी लेगा ये। तो एक अक्षर जो होता है उसको अगर आपको Computer में सेव करना है तो वो एक बाइट की मेमोरी लेता है। तो ये कितना लेगा, वन बाइट मेमोरी इसको सेव होने के लिए चाहिए। ए की अगर मैं बात करूं तो ये लेगा वन बाइट, और आई जो सेव होगा वो भी कितना लेगा, वन बाइट लेगा। ठीक है, तो ये तीनों अक्षर जो हैं ये Computer में अगर मैं इन्हें सेव करना चाहूं तो एक एक बाइट की मेमोरी ये हमसे लेंगे। मतलब Computer में इस तीन अक्षर के नाम को, थ्री कैरेक्टर का जो मेरा नाम है, इसको सेव करने के लिए मुझे कितनी बाइट की आवश्यकता होगी, थ्री बाइट की आवश्यकता होती है। ठीक है, एक अक्षर जो होता है वो Computer में सेव होने के लिए एक बाइट की मेमोरी होनी चाहिए, मतलब स्टोरेज कैपेसिटी एक बाइट की होनी चाहिए। अब बाइट क्या होता है, तो एक बाइट जो होता है वो किससे मिलके बना होता है, आठ बिट से बन के मिलके बना होता है। किससे मिलके बना होता है, आठ बिट से। एक बाइट जो होता है वो आठ बिट से मिलके बना होता है। आठ बिट का मतलब इस तरीके से ये one two three four five six seven eight, one two three four five six seven eight. तो एट बिट में जैसे मान लीजिए मेरा नाम ये जे जो है अक्षर, ये एक बाइट की मेमोरी लेगा तो ये इस तरह से सेव होगा zero one zero one zero one, ऐसे आठ बॉक्स बनेंगे और आठ बिट में जाके ये सेव होगा एक अक्षर। अब बिट क्या होता है, एक बिट का मतलब क्या होता है कि एक बिट का मतलब होता है बाइनरी डिजिट। बाइनरी डिजिट क्या होती है, जीरो या वन। तो बिट का फुल फॉर्म क्या होता है, बाइनरी डिजिट। तो सबसे छोटी जो इकाई होती है वो क्या होती है, बिट होती है। अगर हम स्टोरेज यूनिट की बात करें तो सबसे छोटी यूनिट क्या होती है हमारी, बिट होती है। और चार बिट का हमारा क्या बनता है, एक निबल बनता है, और आठ बिट का क्या बनता है, एक बाइट बनता है। तो आठ बिट का मतलब ऐसे आठ box, one two three four five six seven eight, आठ बिट का हमारा एक बाइट होता है। और एक बाइट क्या करता है, एक अक्षर को स्टोर करने के लिए इसकी नीड होती है। अगर एक कैरेक्टर को स्टोर करना चाहते हैं तो एक बाइट की मेमोरी हमारे पास में हो, होनी चाहिए। तो आज हमें ये समझना है कि कितने कितने बाइट का क्या क्या मीनिंग इनका होता है, आ, कितनी कितनी इसकी स्टोरेज यूनिट की कैपेसिटी होती है। तो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट जो होती है वो होती है बिट। बिट का मतलब होता है जीरो या फिर क्या है वन, ठीक है, या तो जीरो या वन। तो बिट का फुल फॉर्म होता है बाइनरी डिजिट। इसको आपको अच्छे से पढ़ना है, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ध्यान रखें। तो बिट जो होता है बिट, इसका फुल फॉर्म होता है बाइनरी डिजिट। अगर ये पूछा जाए कि बिट का फुल फॉर्म क्या होता है तो क्या होता है, बाइनरी डिजिट होता है। चार बिट मिलकर के क्या बनाती हैं, एक निबल, या उसे बोलते हैं half byte, means one two three four, ऐसे आपकी क्या है फोर बिट्स ये है। तो इससे क्या बनेगा, एक निबल कहलाता है वो, या फिर क्या कहलाता है, हाफ बाइट कहलाता है, एक निबल, ठीक है ये।
कितने से बनता है? चार बिट से मिलके बनता है। और इसके बाद में आठ बिट का हमारा क्या होता है? एक बाइट होता है। एट बिट्स इक्वल टू कितना होता है? वन बाइट होता है। तो ये पूछा जाता है कि एक बाइट में कितनी बिट होती हैं? तो एक बाइट में कितनी बिट होती हैं? आठ बिट होती हैं। एक निबल में कितनी बिट होती हैं? फोर बिट होती हैं। तो फोर बिट का एक निबल होता है और एट बिट का एक बाइट होता है। बिट का फुल फॉर्म क्या होता है? बाइनरी डिजिट होता है। अब 1024 बाइट बराबर होता है एक किलो बाइट। 1024 किलोबाइट का का मीन्स क्या होता है? 1024 बाइट बराबर होता है एक किलोबाइट। तो 1024 ये क्या है आपका? बाइट्स बराबर क्या होता है आपका? वन किलोबाइट। <coughs> सॉरी, तो 1024 बाइट्स बराबर क्या होता है? वन किलोबाइट। ठीक है, अब 1024 किलोबाइट बराबर क्या होता है? 1024 किलोबाइट बराबर होता है वन एमबी। तो 1024 किलोबाइट बराबर होता है वन मेगाबाइट। ये ध्यान रखना है आपको। 1024 बाइट्स बराबर कितना होता है? एक किलोबाइट। और 1024 किलोबाइट बराबर होता है एक मेगाबाइट, वन मेगाबाइट होता है। वन मेगाबाइट, ठीक है, तो कितना होता है? वन मेगाबाइट का मीन्स क्या होता है? 1024 किलोबाइट। अब वन मेगाबाइट में बाइट कितनी होती है अगर ये पूछा जाए तो इन दोनों का इंटू कर लिया जाता है। 1024 बाइट बराबर होता है केबी और 1024 केबी बराबर होता है वन मेगाबाइट। तो अगर आपको ये देखना है कि एक मेगाबाइट में कितनी बाइट्स होती हैं तो आप 1024 गुणा 1024 इन दोनों का गुणा करेंगे तो आपकी कितना आ जाएगा? वन मिलियन बाइट्स आ जाएंगी। तो ध्यान रखें कि एक मेगाबाइट में 10 लाख बाइट होती हैं। मिलियन का मीन्स क्या होता है? टेन लैक्स। तो 10 लाख बाइट होती हैं एक मेगाबाइट में अगर बाइट की बात करें तो। और किलोबाइट कितनी होती है? 1024 होती हैं। उसके बाद 1024 मेगाबाइट बराबर होता है वन गीगाबाइट। अब एक गीगाबाइट में हम पूछें कितनी बाइट होती हैं तो इंटू इसका भी कर लेना है। कितना कर लेना है इसका? 1024 गुणा 1024 ये और गुणा 1024, तो कितना आ जाएगा? वन बिलियन बाइट्स, एक अरब बाइट्स होती हैं। ठीक है, और अगर 1024 जीबी बराबर होता है एक टेराबाइट, ठीक है, एक टेराबाइट का अगर हम करें तो इसका भी मल्टीप्लाई कर लेना है, तो 1024 1024 गुणा 1024 गुणा 1024 गुणा 1024, तो कितने हो गए? एक ट्रिलियन बाइट, मतलब क्या हो जाएगा? एक खरब बाइट। ठीक है, उसके बाद में फिर क्या होगा? 1024 टेराबाइट बराबर होता है वन पीटाबाइट, 1024 पीटाबाइट बराबर होता है वन एक्साबाइट, एक्साबाइट 1024 एक्साबाइट बराबर क्या होता है? वन जीटाबाइट जेड बी, और 1024 जीटाबाइट बराबर होता है वन योटाबाइट बाई we.
1024 योटा बाइट बराबर होता है वन ब्रोंटो बाइट मतलब बी बी। उसके बाद में ये क्या है, एक हज़ार चौबीस वाई बी बराबर होता है वन ब्रोंटो बाइट्स बी बी, है ना ये। उसके बाद में 1024 बीबी बराबर होता है वन जियो बाइट्स मतलब जीपीवी। तो अगर ये पूछा जाए कि सबसे हाईएस्ट जो यूनिट है वो कौन सी है, तो वो कौन सा आएगा, जियो बाइट आ जाएगा। कौन सा आ जाएगा, जियो बाइट। और सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट पूछा जाए तो बिट आता है। अब क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं कि स्टोरेज कैपेसिटी की जो सबसे हाईएस्ट यूनिट है मेमोरी की वो कौन सी है, जियो बाइट है। जी ये कौन सा है, जीपीबी है। तो सबसे स्टोरेज यूनिट कौन सी बड़ी है सबसे, जियो बाइट जीपीबी होगी। सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है, बिट होगा। ठीक है, इसके बाद में चार बिट का को क्या कहते हैं, वन निबल कहते हैं। आठ बिट से मिलके क्या बनता है, वन बाइट मिलता है। एक बाइट में कितने बिट होती हैं, एट बिट्स होती हैं। ठीक है, एक निबल में कितने बिट्स होती हैं, फोर बिट्स होती हैं। उसके अलावा फिर इनमें से पूछा जाता है कि एक मेगाबाइट में कितनी किलोबाइट होती हैं, एक मेगाबाइट में कितनी बाइट होती हैं। तो मैक्सिमम ज़्यादातर जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो किसमें से पूछा जाता है, तो देखिए यहाँ पे हम बात करते हैं एट बिट्स, बिट्स जो हैं, एट बिट्स बराबर कितना होता है, एक बाइट होता है। ठीक है, एक हजार चौबीस बाइट बराबर होता है एक किलोबाइट। ठीक है, एक हजार चौबीस किलोबाइट बराबर होता है एक मेगाबाइट। ठीक है, तो एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं, एक हजार चौबीस किलोबाइट होते हैं। अब ये पूछ रहा है कि एक मेगाबाइट में बाइट्स कितनी होंगी, तो अगर हम बात करें बाइट्स की, तो बाइट्स कितनी होंगी, एक हजार चौबीस गुणा एक हजार चौबीस, तो यहाँ पर होगा एक हजार चौबीस गुणा कितना होगा, एक हजार चौबीस, बराबर आ जाएगा टेन मिलियन, मिलियन बाइट्स ये। ठीक है भाई, एक मेगाबाइट में एक हजार चौबीस किलोबाइट होती हैं, तो एक, एक मेगाबाइट में बाइट्स कितनी होंगी, तो क्या कर देंगे, इनका मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, फिर उसके बाद में एक हजार चौबीस मेगाबाइट बराबर होता है कितना, वन जीबी गीगाबाइट। तो अब एक गीगाबाइट में कितनी होती है, एक हजार चौबीस मेगाबाइट होती हैं। अगर हम बात करें बाइट कितनी होगी, तो एक हजार चौबीस गुणा कितना है, एक हजार चौबीस गुणा कितना है, एक हजार चौबीस। ठीक है, तो वन कितना आएगा, बिल, बिलियन होगा। ठीक है, बिलियन बाइट्स। ये बिलियन का मतलब होता है अरब, एक अरब। ठीक है, और इसका मतलब होता है मिलियन का मतलब कितना होता है, दस लाख होता है, ये होता है।
तो एक गीगाबाइट में अगर हम बात करें तो कितने बाइट्स होंगी? तो 1024 गुणा 1024 गुणा 1024 ये बाइट होंगी। अब हम बात करते हैं कि एक गीगाबाइट है तो 1024 जीबी बराबर होता है एक टीबी, ठीक है, टेराबाइट। तो एक टेराबाइट में क्या होता है, 1024 गीगाबाइट होते हैं और बाइट कितनी होंगी, 1024, 1024 गुणा 1024 गुणा 1024 गुणा 1024, ठीक है, तो कितना होगा, वन ट्रिलियन, इसका मतलब एक खरब बाइट्स ये होंगी। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आठ बिट का एक बाइट होता है, चार बिट का एक निबल होता है, उसके अलावा 1024 बाइट्स का एक किलोबाइट होता है, 1024 किलोबाइट का एक मेगाबाइट होता है, 1024 मेगाबाइट का एक गीगाबाइट होता है, 1024 गीगाबाइट का एक टेराबाइट होता है। अब एक एमबी में 1024 किलोबाइट होते हैं, बाइट कितने हुए, तो इतने किलोबाइट हुए, इसका मल्टीप्लाई कर लो किससे, बाइट से, तो 1024 गुणा 1024, तो एक एमबी में कितने बाइट होंगे, 1024 गुणा 1024। एक जीबी में कितने मेगाबाइट होते हैं, 1024, बाइट कितने होंगे, तो 1024 गुणा 1024 गुणा 1024 ये आ जाएगा। एक टीबी में कितने जीबी होते हैं, 1024, बाइट कितने होंगे, 1024 गुणा 1024 गुणा 1024 गुणा 1024। तो वैसे ध्यान रख लें, एक एमबी में 10 मिलियन बाइट्स होते हैं, एक एमबी में 10 लाख बाइट होते हैं, 10 लाख। एक गीगाबाइट में एक अरब बाइट होते हैं, एक अरब बाइट, ठीक है, वन बिलियन। और एक टीबी में वन ट्रिलियन बाइट्स होते हैं, एक टीबी में कितना होता है, वन ट्रिलियन बाइट्स होते हैं, एक खरब बाइट्स होते हैं। तो ये ध्यान रखें, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं बहुत सारे स्टूडेंट कि एक मेगाबाइट में कितना होता है, टेन मिलियन, दस लाख बाइट होते हैं। एक गीगाबाइट में वन बिलियन बाइट्स होते हैं, मतलब एक अरब होते हैं। और एक टीबी में वन ट्रिलियन मतलब एक खरब बाइट होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो ये स्टोरेज यूनिट वाला जो पार्ट है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसका आपको ध्यान रखना है। अब देखिए क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। एक किलोबाइट बराबर है कितने बाइट के, तो एक किलोबाइट बराबर क्या होता है, एक हजार चौबीस बाइट्स बराबर होता है वन किलोबाइट, ठीक है। तो 1024 बाइट्स के बराबर क्या होता है, एक किलोबाइट होता है। तो 1024 राइट आंसर क्या होगा, 1024 बाइट। स्टैंडर्ड ब्लू-रे डिस्क जिसमें सिंगल लेयर है उसकी कैपेसिटी क्या होगी, ये आगे इसमें एक सवाल आएगा। स्टैंडर्ड ब्लू-रे डिस्क जो होती है बीआरडी, ठीक है, मैं आगे पढ़ाऊंगा इसको अभी। तो उसमें दो लेयर होती हैं, एक तो होता है सिंगल लेयर और एक होता है डबल लेयर।
ठीक है, तो सिंगल लेयर वाली जो होती है उसकी कैपेसिटी होती है 25 जीबी और डबल लेयर वाली होती है उसकी कैपेसिटी होती है 50 जीबी। तो ब्लू रे डिस्क क्या होती है, जैसे सीडी डीवीडी की तरह होती है। अगर इस सतह पे अगर आप डेटा स्टोर कर सकते हो तो 25 जीबी कर सकते हो, और अगर दोनों साइड पे डेटा स्टोर करने की कैपेसिटी पूछे डबल लेयर की, डबल साइडेड की, तो वो क्या होती है 50 जीबी। जब एक लेयर पे 25 कर रहे हैं तो दूसरे पे अगर डबल साइडेड है तो इसका मतलब 50 जीबी कर सकते हैं। ठीक है, एच डी वीडियोस को स्टोर करने के काम में आती है H D video. H D video जो होते हैं, हाई डेफिनेशन वीडियो, वो क्या करते हैं, ज़्यादा स्पेस लेते हैं। तो स्पेस ज़्यादा लेते हैं तो इस वजह से क्या होता है, उनके लिए हमें मैक्सिमम बड़ी कैपेसिटी वाली कोई डिस्क की आवश्यकता होती है। सीडी डीवीडी में से काम नहीं चलता है, तब हम क्या लेते हैं, ब्लू रे डिस्क लेते हैं। तो एक ब्लू रे डिस्क जो है उसकी सिंगल लेयर है तो कितना आएगा, 25 जीबी आएगा। डबल लेयर होती तो 50 जीबी आता। कौन सा सर्वाधिक मेमोरी की साइज को दर्शाता है? तो देखिए सबसे पहले क्या आता है, किलोबाइट, फिर मेगाबाइट, फिर गीगाबाइट, फिर टेराबाइट। तो क्या आएगा, सर्वाधिक मेमोरी इनमें सबसे ज्यादा किसकी होगी, मेमोरी साइज कौन सा होगा, टेराबाइट। अब देखिए मेमोरी की बात करते हैं। अब हम पढ़ते हैं रैम, रोम वगैरह, प्राइमरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती हैं। वो वाला पार्ट इसलिए मैंने पढ़, पहले पढ़ाया था कि वो इंपॉर्टेंट है और वो उसमें से काफ़ी सारे सवाल पूछे गए हैं इसलिए। तो मेमोरी क्या होती है, देखिए Computer में मेमोरी का तात्पर्य एक स्थान से होता है जिसका प्रयोग डेटा एवं सूचना को स्थायी या अस्थायी रूप से स्टोर करने के लिए किया जाता है। मेमोरी का मीन्स होता है एक ऐसा प्लेस जहां पे डेटा को स्टोर किया जाता है। ठीक है, स्थान का मतलब memory is a place where we can store our permanent और टेम्परेरी डेटा। तो जहां पे हम परमानेंट और टेम्परेरी डेटा को हम वहां पे स्टोर कर सकते हैं। डेटा can be either temporary और परमानेंट, या तो परमानेंट होगा या फिर क्या होगा, टेम्परेरी होगा। तो टेम्परेरी या परमानेंट डेटा को जहां पे हम स्टोर करके रखते हैं उस स्थान को हम क्या कहते हैं, मेमोरी कहते हैं। स्थायी का मीन्स क्या होता है, नॉन वॉलेटाइल। तो नॉन वॉलेटाइल का मतलब होता है स्थायी। यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। ये क्या होता है, स्थायी होता है। ठीक है, नॉन वॉलेटाइल का मतलब। और वॉलेटाइल जो वर्ड है, बहुत सारे लोग ये सोचते हैं स्थायी या अस्थायी होगा, तो ये क्या है, अस्थायी होता है। तो ये क्या होता है, ये तो होता है स्थायी। नॉन वॉलेटाइल जो है वो क्या होता है, स्थायी। और वॉलेटाइल जो होता है वो क्या होता है, अस्थायी होता है। ठीक है, वॉलेटाइल का मीन्स क्या है, स्थायी, और नॉन वॉलेटाइल का मीन्स क्या होता है, अस्थायी। ठीक है, ये अब मेमोरी जो होती है वो दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राइमरी मेमोरी, दूसरी होती है सेकेंडरी मेमोरी। देखिए काफ़ी सारे स्टूडेंट जो जिन्होंने बहुत सारे Computer कोर्स भी किए हुए हैं तो कंफ्यूज होते हैं कि प्राइमरी मेमोरी क्या है, सेकेंडरी मेमोरी क्या है। तो थोड़ा सा मैं उनका माइंड क्लियर कर देता हूं कि प्राइमरी मेमोरी सेकेंडरी मेमोरी क्या है। तो प्राइमरी मेमोरी का मतलब होता है टेम्परेरी मेमोरी, अस्थायी मेमोरी जिसे हम कहते हैं वो, और ये होती है स्थायी मेमोरी। ये क्या होती है? स्थायी होती है, और ये क्या होती है? अस्थायी होती है। ठीक है, ये तो क्या होती है? परमानेंट होती है, और ये क्या होती है? टेम्पोरेरी होती है। ठीक है, टेम्परेरी मतलब ये तो होती है वॉलेटाइल और ये होती है नॉन वॉलेटाइल, ये होती है। ठीक है, प्राइमरी मेमोरी अस्थायी होती है, सेकेंडरी मेमोरी स्थायी होती है। प्राइमरी मेमोरी का मीन्स क्या होता है? प्राइमरी मेमोरी में ये होता है कि आपका रैम आता है, इसमें रैम और रोम आते हैं। रोम स्थायी है बट रैम क्या है, रोम को क्या कंसीडर किया जाता है प्राइमरी मेमोरी में, बट रोम क्या है, स्थायी मेमोरी होती है। रैम में क्या होता है? रैम में ये होता है प्राइमरी मेमोरी में कि जब तक आपकी लाइट ऑन है तब तक आपका डेटा सुरक्षित है। पावर ऑफ होने के बाद में आपका पावर भी जाएगी और आपका डेटा भी चला जाएगा। पावर जाने के साथ साथ ही आपका डेटा भी उसमें से फ्लश हो जाता है, साफ हो जाता है, उड़ जाता है। ठीक है, परमानेंट मेमोरी में अगर आपका डेटा पड़ा हुआ है तो अगर पावर ऑफ हो गई तो आपका डेटा वहां पे सुरक्षित आपको मिल जाएगा, वो डेटा नहीं जाएगा। वो क्या होता है? Permanent memory. अब क्या इनको इंटरनल एक्सटर्नल मेमोरी क्यों कहा जाता है? इंटरनल मेमोरी एक्सटर्नल मेमोरी इसलिए कहा जाता है क्योंकि देखिए ये क्या होता है कि आपका ये जैसे सीपीयू है, ये क्या है आपका मदरबोर्ड है, ये क्या है आपका मदरबोर्ड। यहाँ बीचों बीच में आपका क्या लगा हुआ है? सीपीयू लगा हुआ है, सीपीयू या फिर आप इसको क्या कह सकते हो, प्रोसेसर। ये यहाँ पे आपकी इस तरह से एक मेमोरी होती है जिसे बोलते हैं रैंडम एक्सेस मेमोरी। ऐसे एक चिप लगी होती है, रैम बोलते हैं इसको, और यहाँ पे ये जो मेमोरी है इसको क्या बोलते हैं, रोम बोलते हैं, रीड ओनली मेमोरी। ठीक है, अब आपकी बाकी की जैसे मान लीजिए ये क्या है, हार्ड डिस्क है, तो ये यहाँ के ये लग रही। सीडी है वो कहाँ से आएगी, सीडी रोम से, इस जगह से आएगी। डीवीडी है वो यहाँ से आएगी। ठीक है, यहाँ पे क्या है आपकी पेन ड्राइव है, ये ये तो वो मेमोरी जो क्या है मदरबोर्ड पे स्थित है। ठीक है, ये मदरबोर्ड पे स्थित है, ये ये मेमोरी कहाँ पे स्थित है, मदरबोर्ड पे लगी हुई है, इसलिए ये क्या कहलाएगी, इंटरनल मेमोरी कहलाएगी, इंटरनल मेमोरी। ठीक है, ये क्योंकि ये कहाँ पे स्थित है, मदरबोर्ड पे स्थित है। ठीक है, कहाँ पे स्थित है, मदरबोर्ड पे। ये मेमोरी, ये रोम है, ये रैम है। ये वाली मेमोरी क्या है, ये क्या कहलाएंगी, बाहर से आ रही हैं। ठीक है, इससे बाहर से जुड़ रही हैं, तो इसलिए क्या कहलाएंगी, एक्सटर्नल मेमोरी कहलाएंगी, एक्सटर्नल मेमोरी कहलाएंगी।
तो एक्सटर्नल मेमोरी का मीन्स होता है जो बाहर से आके जुड़ रही है, और जो खुद मदरबोर्ड पे है, मदरबोर्ड का मतलब मेन सर्किट, सारे सर्किट की माँ बोर्ड, मदरबोर्ड मतलब ये तो मेन बोर्ड जो होता है जिसे मोबो भी कहते हैं, वो क्या होता है, मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड पे अगर मेमोरी स्थित है तो वो क्या है, इंटरनल मेमोरी है, और बाहर से एक्सटर्नल जुड़ रही है कहीं से तो क्या है, एक्सटर्नल है। तो हार्ड डिस्क है, सीडी, डीवीडी, पेन ड्राइव वगैरह ये एक्सटर्नल मेमोरी होती हैं। रैम रोम क्या होती है, मदरबोर्ड पे ही होती है। रोम भी एक चिप होती है और रैम क्या होती है, एक चिप, एक इस तरह से वीडियो गेम टाइप में, कैसेट टाइप में, खांच में, उसमें स्लॉट में लग जाती है। तो रैम रोम दोनों मदरबोर्ड पे ही होती हैं। ये क्या होती है, इंटरनल मेमोरी होती है, ठीक है। तो इंटरनल मेमोरी वो जो मदरबोर्ड पे स्थित है और मदरबोर्ड से बाहर आके और जुड़ रही है मदरबोर्ड पे, तो वो क्या होता है, एक्सटर्नल मेमोरी होती है, ठीक है। अब देखिए मेमोरी जो है वो कितने प्रकार की होती है। मेमोरी आपकी मेन मेमोरी जो होती है वो प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी मेमोरी में आपका आता है ये कैश मेमोरी आती है, ठीक है। क्या आती है, कैश मेमोरी, और रैम ये आती है, ठीक है। रैम और रोम, रैम और कौन से आएगा, रोम आएगा, ठीक है। ये रैम को क्या माना जाता है, मेन मेमोरी माना जाता है। रैम को क्या जा, माना जाता है यहाँ पे, मेन मेमोरी माना जाता है ये, ठीक है। मेन मेमोरी का मीन्स होता है जहां पे सबसे ज्यादा काम, सब कुछ काम जहां पे होता है वो क्या होता है, मेन मेमोरी कहलाती है। तो आपने अगर एक गाना भी चलाया और गाना पड़ा है आपका कहां पे, हार्ड डिस्क पे, तो वो उठ करके आके किस में चलेगा, रैम में चलेगा। आपने एमएस ऑफिस खोला, कहां आके चलेगा, रैम में चलेगा। आप जो कुछ भी काम करते हो वो कहां पे चलता है, रैम में चलता है। तभी तो आप कहते हैं कि मोबाइल की रैम ज़्यादा होनी चाहिए। लोग कहते हैं कि इस बार दिवाली पे मैं अपने पापा से कहूँगा मुझे दो जीबी की जगह चार जीबी रैम वाला मोबाइल दिलाएंगे। तो हम ये पूछ हम ये सोचते हैं कि फोर जीबी रैम वाले मोबाइल का क्या फ़ायदा होता है, टू जीबी वाला काम कर रहा है तो फोर जीबी मोबाइल से क्या फ़ायदा होगा। तो फ़ायदा ये होता है कि आपको जितनी ज़्यादा आपका रैम का स्पेस होगा उतना ही आपको वर्किंग स्पेस मिलेगा। एक तो आप क्या है, सौ बच्चों की क्लास को एक छोटी से मतलब जो होता है उसमें लेके पढ़ाएं। एक ही होता है सौ बच्चों की क्लास बहुत बड़े कैंपस में आप पढ़ा रहे हो, वहाँ बच्चे आराम से फैल पुआ के बैठे हुए उसमें, तो वो क्या होता है, वर्किंग स्पेस ज़्यादा मिल जाता है आपको, ठीक है। एक तो गाड़ी को आप सिंगल लेन पे चलाएं और एक आप फोर लेन पे चलाएं, तो अंतर होता है, जितना ज़्यादा स्पेस मिलेगा स्पीड उतनी ज़्यादा हो जाती है। तो रैम का साइज जितना ज़्यादा होगा वर्किंग स्पेस का, उतना ही हमारी क्या है, फास्टली वर्क होता है, ठीक है। तो मेन मेमोरी आप ये ध्यान कर लें कि जितना भी जो कुछ भी काम Computer में होगा, चाहे आपका गाना चले, चाहे आपकी मूवी चले, चाहे आपका एमएस ऑफिस चले, चाहे कुछ भी चले, वो सब कहाँ पे होगा, रैम में होगा, ठीक है। दूसरी चीज ये ध्यान रख लें कि रैम जो है वो क्या है, अस्थाई है। ये क्या है, अस्थाई।
इट मीन्स इसमें डेटा तब तक रहता है जब तक कि पावर ऑन है, डेटा भी आपका सुरक्षित है। पावर ऑफ हुई, लाइट गॉन, तो डेटा भी आपका क्या हो जाता है, उड़ जाता है। तो ये क्या है, अस्थायी मेमोरी होती है। अस्थायी का मतलब क्या है, ये वॉलेटाइल है, ठीक है। वॉलेटाइल का मीन्स होता है अस्थायी। तो अस्थायी मेमोरी है रैम जो है, काम सब कुछ इसी में चलता है, बट इसमें डेटा तब तक रहता है जब तक कि लाइट ऑन ऑन है। लाइट ऑफ होने के बाद में, पावर ऑफ होने के बाद में इसमें से जो भी डेटा है वो भी उड़ जाता है। रोम क्या होती है, रोम स्थायी होती है। रोम क्या होती है, स्थायी होती है। रोम में क्या होता है, रोम में एक चिप होती है जिसपे एक बार जो डेटा डाल दिया जाता है वो उड़ता नहीं है लाइट ऑफ होने पे। मानी जाती है प्राइमरी मेमोरी में, बट क्या है, ये स्थायी होती है। और रैम क्या होती है, अस्थायी होती है। बाकी की ये जो मेमोरी होती है, मैग्नेटिक टेप है, हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, CD, DVD, Blu-ray disc, holographic disc जो होती है, पेन ड्राइव है, आपका मेमोरी कार्ड है, ये सारी की सारी मेमोरियां कैसी होती हैं, ये स्थायी मेमोरी होती हैं और ये सेकेंडरी मेमोरी में आती हैं। किस में आती हैं, सेकेंडरी मेमोरी में आती हैं। स्थायी मेमोरी होती है आपकी hard disk, floppy disk, CD, DVD, Blu-ray disc, holographic disc जो होती है वो, मेमोरी कार्ड जो होता है, पेन ड्राइव है, ये सब क्या है, परमानेंट मेमोरी में आती हैं कि अगर एक बार डेटा डाल दिया तो वो उड़ेगा नहीं, लाइट ऑफ हो जाए भले ही दस साल बाद भी आप उसको देख सकते हो, और अगर आप अगला जन्म लेते हो तो तब भी आपको वो आपको हार्ड डिस्क में वो डेटा आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे बात करते हैं कि प्राइमरी मेमोरी में हमारा क्या होता है, एक तो होती है कैश मेमोरी और एक होता है हमारा क्या, रैम रोम, ये होती हैं। तो रैम को हम क्या कहते हैं, मेन मेमोरी कहते हैं, ठीक है। जितना भी जो कुछ भी वर्क होता है कहाँ पे होता है, रैम में होता है। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, random access memory. Random access memory का मतलब मेमोरी को कहीं से भी आप एक्सेस कर सकते हो। ये जरूरी नहीं है कि आप सीरियल से चले वन टू थ्री फोर ऐसे जाएं। ये चलता था पहले, कैसेट चला करती थी, तो कैसेट में अगर आपको फोर्थ नंबर के सॉन्ग को प्ले करना है तो आपको तीन गानों को फॉरवर्ड करना पड़ता था, वो था सीक्वेंशियल डिवाइस होती थी। सीडी में क्या होता है, एक नंबर का गाना ऑन किया आपने, प्ले किया, एक से सीधे आप वन थाउजेंड नंबर का जो सॉन्ग है उसको प्ले कर दिया, तो इसे कहते हैं रैंडमली जाना। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है, कहीं से भी कोई सा भी मेमोरी का पार्ट एक्सेस किया जा सकता है। अब ये दो तरह की होती है, एक तो होती है एस रैम, एक होती है डायनामिक रैम। डायनामिक का मतलब होता है चेंजेबल और एस रैम का मतलब होता है स्टैटिक। स्टैटिक का मतलब स्थिर मेमोरी। स्थिर मेमोरी में क्या होता है, डेटा जो एक बार स्टोर हो गया वो लीक नहीं होता है। डायनामिक रैम में क्या होता है कि जो भी डेटा है आपका वो चार्ज की फॉर्म में होता है कैपेसिटर्स में, और वो धीरे धीरे लीक होता रहता है। इतना ज़्यादा आपसे डिटेल में नहीं पूछते, बट आप इतना ध्यान रखें कि हमारे घरों में जो Computer है उनमें डी रैम यूज़ करते हैं और कैश मेमोरी जब बनाते हैं तो उसमें एस रैम यूज़ करते हैं। अब अगर आप सुपर Computer बना रहे हैं, सुपर Computer में एस रैम यूज करेंगे। और जो आपके पीसी जो होते हैं उनमें क्या यूज करते हैं, डी रैम यूज करते हैं। डी रैम सस्ती होती है, स्लो होती है, एस रैम महँगी होती है और फास्ट होती है। एस रैम इलेक्ट्रिसिटी कम कंज्यूम करेगी, डी रैम ज़्यादा करती है। तो हमें क्या है, महँगा सस्ता देखना होता है, जहाँ लगता है कि हमें ज़्यादा कीमत नहीं देनी, नॉर्मल वे में काम चल जाए तो डी रैम यूज़ करते हैं। और जहाँ पे स्पीड हम देखना चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा स्पीड चाहिए हमें, कीमत कितनी भी हो, तो वहाँ पे एस रैम यूज़ करते हैं। तो कैश मेमोरी फास्ट मेमोरी होती है, वहाँ पे एस रैम यूज़ करते हैं, स्टैटिक रैम। और सुपर Computer वगैरह यहाँ पे भी जो भी बड़े बड़े जो Computer बनते हैं वहाँ पे हमारा एस रैम, और नॉर्मल Computer जो होते हैं उनमें हम डायनामिक रैम यूज़ करते हैं कि ज़्यादा कीमत नहीं देनी है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, इसके बाद में एक एक करके हम बात करेंगे। रोम जो है, रोम जो है वो क्या होती है, एक चिप होती है, उस पर क्या होता है, बायस पड़ा रहता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। मतलब रोम चिप जो होती है उस पर Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम पड़े रहते हैं, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, जिससे Computer स्टार्ट होता है। तो एक तो होता है रोम, रीड ओनली मेमोरी, कि चिप Computer में लगाई और बनाते टाइम ऐसा डाल दिया कि प्रोग्राम को दोबारा मिटा के और नहीं डाला जा सके, तो उसे कहते हैं रीड ओनली मेमोरी। उसके बाद आया पी रोम। पी रोम का मीन्स होता है प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, कि चिप पे जो कुछ भी डाला है प्रोग्राम उसको हटा करके नया प्रोग्राम डाल सकें, उसे कहते हैं पी रोम। तो पी रोम दो होता है, दो प्रकार की होती है। ईपी रोम, ईपी रोम का मतलब erasable programmable read only memory, मतलब सूर्य की पराबैंगनी किरणों के संपर्क में अगर चिप को लाते हैं तो उस पर जो पुराना प्रोग्राम डला हुआ है उसको हटा देते हैं और नया प्रोग्राम डाल सकते हैं, वो होता है ईपी रोम। ईईपी रोम का होता है electrically erasable programmable read only memory, विद्युत के संपर्क में लाके, इलेक्ट्रिसिटी के संपर्क में लाके रोम चिप पर जो कुछ भी पड़ा हुआ है उसको साफ कर देते हैं और नया प्रोग्राम डाल सकते हैं। तो ये तो रोम चिप पर तो Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम होते हैं, और रैम में क्या होता है, जितने भी प्रोग्राम होते हैं वो सब एग्जीक्यूट, सब काम किसमें होता है, रैम में। तो रैम को कहते हैं मेन मेमोरी। और परमानेंटली अगर डेटा स्टोर करना है तो वो किस पे होता है, सेकेंडरी मेमोरी पे होता है। अब बात करते हैं कैश मेमोरी वाला जो कंसेप्ट है वो क्या होता है ना, वो देखते हैं। Computer में सिस्टम यूनिट के अंतर्गत आने वाली मेमोरी को इंटरनल मेमोरी कहा जाता है। सिस्टम यूनिट मतलब मदरबोर्ड पे जो है, इंटरनल मेमोरी मदरबोर्ड पर एक सर्किट के रूप में उपलब्ध होती है। ये कितने प्रकार की होती है इंटरनल, मेन मेमोरी और कैश मेमोरी। तो देखिए मेन मेमोरी जो होती है आपकी दो प्रकार की होती है, रैम और रोम। जनरली हम क्या बोलते हैं, रैम को ही हम क्या बोलते हैं, मेन मेमोरी बोलते हैं रैम को ही, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, जो हमारी रैम होती है इसी को हम क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, मेन मेमोरी कहते हैं इसको, मेन मेमोरी। पहले मैं आपको कैश मेमोरी वाला एक कंसेप्ट बता देता हूं, कैश मेमोरी का कंसेप्ट क्या होता है।
हमारा जो सीपीयू होता है यहाँ पे ये, इसके बाद इसके पास खुद खुद की एक पर्सनल मेमोरी होती है जिसे क्या कहते हैं, रजिस्टर कहते हैं। तो सीपीयू के पास खुद की एक पर्सनल मेमोरी होती है जिसे कहते हैं रजिस्टर, जो एक बिट स्टोर करता है, एक बिट स्टोर करता है। यहाँ पे हमारी क्या होती है, प्राइमरी मेमोरी, और यहाँ पे हमारी क्या होती है, सेकेंडरी मेमोरी। तो प्राइमरी मेमोरी में क्या होता है, रैम, और यहाँ पे क्या होता है, जैसे हार्ड डिस्क। रैम में भी कौन सी रैम होती है, यहाँ पे डी रैम ये होती है, डायनेमिक रैम। बीच में एक मेमोरी होती है जिसे बोला जाता है कैश मेमोरी, ये ये इस तरह से इसमें ये होता है। अब सीपीयू क्या करता है, छोटी मोटी चीज जो होती है वो रजिस्टर में यहाँ रख लेता है, ठीक है, एक दो बिट वाली एक बिट स्टोर करता है रजिस्टर। सीपीयू जब भी कोई रिकॉर्ड देखना होता है तो प्राइमरी मेमोरी में देखता है, रैम में। मान लीजिए इसे लाखों रिकॉर्ड सर्च करने पड़ रहे हैं, तो यहाँ पे कंसेप्ट आता है, ये इसमें एस रैम से एक कैश मेमोरी बनाई जाती है। कैश मेमोरी का मतलब होता है कि अगर यहाँ पे हमारे एक लाख रिकॉर्ड हैं तो उनमें से 200-500 रिकॉर्ड यहाँ पे रख लिए हमने। वो रिकॉर्ड जो बार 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 एक्सेस किए जा रहे हैं वो रिकॉर्ड कहाँ पे रख लिए जाते हैं, कैश मेमोरी में रख लिए जाते हैं। अब सीपीयू को जब भी रिकॉर्ड की आवश्यकता होती है तो वो पहले सीधा रैम को सर्च नहीं करता, वो किसको सर्च करता है, कैश मेमोरी को। तो चा-, ज्यादा चांसेज ये होते हैं कि वो यहीं पे क्या हो जाता है, हिट हो जाता है और वो रिकॉर्ड यहीं पे मिल जाते हैं। तो वो हमारे क्या है, छोटे से कम जगह में हमें सर्च करने पड़ रहे हैं। मान लीजिए 500 साइज है इसका, 500 रिकॉर्ड में से आपको सर्च करना पड़ रहा है, वहां आपको 1 लाख रिकॉर्ड सर्च करने पड़ रहे हैं, तो वहां आपको टाइम ज़्यादा लगता था, यहाँ पे आपको टाइम कम लगेगा। तो आप ये सोचिए कि अगर कॉलोनी में ही, हमारी कॉलोनी में अगर मिठाई की दुकान मिल जाती है तो हमें बाजार दूर 5 किलोमीटर जाने की जरूरत क्या होती है। तो हम क्या करते हैं, इसमें से वो रिकॉर्ड ले लेते हैं जो बार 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 एक्सेस आ रहे हैं। 1 लाख रिकॉर्ड में से हम 500 ऐसे रिकॉर्ड निकाल के रख लेते हैं कैश मेमोरी में, जो क्या है हमारे बार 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 क्या है एक्सेस किए जा रहे हैं। ठीक है, कितने रिकॉर्ड निकाल लेते हैं, 500 रिकॉर्ड। ठीक है, ये तो सबसे पहले सीपीयू इसमें देखता है और 500 वो रिकॉर्ड इसमें से छांट के निकाले जाते हैं जो बार बार फ्रीक्वेंटली एक्सेस किए जा रहे हैं। तो इनमें से ही ज्यादातर चांसेज ये रहते हैं कि कैश मेमोरी में ही हमें रिकॉर्ड मिल जाता है, तो वहां तक हमें नहीं जाना पड़ता। एक तो आपसे कह दिया जाए कि कुंभ के मेले में राम सिंह को ढूंढो, एक कह दिया जाए कि आप जयपुर में ढूंढो, ठीक है, तो दोनों में अंतर होता है। तो वहां बहुत सारे रिकॉर्ड सर्च करने पड़ते हैं, टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो ये हमारा कंसेप्ट क्या होता है कैश मेमोरी का। और यहाँ पे फास्ट मेमोरी की आवश्यकता होती है तो एस रैम यूज करते हैं। तो अगर ये पूछा जाए कि कैश मेमोरी में कौन सी रैम यूज करते हैं, तो स्टैटिक रैम यूज करते हैं। और जो नॉर्मल Computer होते हैं उनमें डायनेमिक रैम। तो यहाँ पे नहीं मिलता है, फिर यहाँ पे देखते हैं, फिर हार्ड डिस्क पे देखते हैं, ठीक है ना, ये कैश मेमोरी होती है।
अब देखिए रैम रोम क्या होती है? रैम का मीन्स होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, तो ये क्या होती है? अस्थायी होती है। स्टोर डेटा तथा प्रोग्राम पावर सप्लाई के खत्म होने के साथ डिलीट कर दिया जाता है। जब तक पावर है तब तक डेटा रहेगा, पावर ऑफ हुई डेटा भी क्या हो जाएगा? ऑफ हो जाएगा, ठीक है। सारे के सारे जितने भी प्रोग्राम होते हैं वो कहाँ आके एग्जीक्यूट, एग्जीक्यूट होंगे? रैम में एग्जीक्यूट होते हैं। अब एस रैम डी रैम मैंने आपको बताया कि एस रैम डी रैम जो है, एस रैम क्या होता है? फास्ट होती है, डी रैम क्या होती है? स्लो होती है। एस रैम क्या होती है? महँगी होती है, और डी रैम क्या होती है? आ, थोड़ी स्लो होती है। तो नॉर्मल Computer में डी रैम यूज करते हैं घरों में, ऑफिसों में, और सुपर Computer में कैश मेमोरी में हम क्या करते हैं? एस रैम। ये सब आपको पीडीएफ में आपको मिल जाएगा, आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप ये इसमें से पढ़ सकते हैं। इतना ज़्यादा वैसे नहीं पूछा जाएगा इसमें, पर फिर भी अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पीडीएफ में आपको मिल जाएगा ये, ठीक है। उड़ने वाली मेमोरी है, उड़ने वाली का मतलब टेम्परेरी मेमोरी है। वॉलेटाइल, वॉलेटाइल का मतलब अस्थायी मेमोरी है। तो अस्थायी मेमोरी कौन सी होती है? रैम होती है, ठीक है। रैम स्टोर कर सकता है प्रोग्राम एंड डेटा, तो प्रोग्राम भी और स्टोर डेटा भी, ठीक है। ये रोम क्या होता है? रोम को Computer की स्थायी मेमोरी कहा जाता है, नॉन वॉलेटाइल। इसमें राइट को यूजर बदल नहीं सकता, इसमें राइट डेटा को, डेटा या प्रोग्राम जो भी होता है इसमें, जो भी राइट प्रोग्राम को है ना, ये इसमें राइट प्रोग्राम को यूजर बदल नहीं सकता है, केवल रीड कर सकता है। इस चिप पर Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम होते हैं, जैसे कि बायस। जब हम Computer को स्टार्ट करते हैं तो हमारे Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम कहाँ किस चिप पे होते हैं? रोम चिप पे होते हैं। आपने देखा है ना कि बूटिंग होती है, विंडोज लिखा आता है, तो आप ये माने कि दुकान खोलनी है किसी व्यापारी को तो उसकी चाबी किसके पास होती है? ऐसे ही हमारे Computer को स्टार्ट करने वाला जो आदमी है उसकी चाबी कहाँ पे है, की कहाँ पे है, वो रोम चिप पर होती है। तो रोम चिप पर Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम स्टोर होते हैं। अगर ये पूछा जाए कि Computer को संग्रह स्टोर स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम कहाँ पर संग्रहित होते हैं, तो कहाँ पे होते हैं? रोम चिप पे होते हैं, ठीक है। तो रोम चिप पे एक प्रोग्राम होता है जिसका नाम होता है BIOS, basic input output system. आजकल इसके स्थान पे कौन सा यूज किया जा रहा है? यूईएफआई, ये यूज किया जा रहा है, यूनिफाइड एक्सटेंडेड फर्मवेयर इंटरफेस, क्योंकि बायस से आपका Computer खुलेगा पांच मिनट में ओपन होगा, ठीक है, और यूईएफआई से क्या होगा? दो मिनट में हो जाएगा। तो नया एक फर्मवेयर सॉफ्टवेयर रोम चिप पे यूज किया जा रहा है, वो होता है यूईएफआई। पहला जो फर्मवेयर सॉफ्टवेयर यूज किया जाता था यू कौन किस पे? रोम चिप पे, वो था बायस यूज किया जाता था। फर्मवेयर सॉफ्टवेयर का मतलब होता है किसी चिप पर या किसी हार्डवेयर पर कोई सॉफ्टवेयर डाला जाता है उस हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए, तो उसे कहा जाता है फर्मवेयर सॉफ्टवेयर। जैसे मान लीजिए कोई चिप है और आपने क्या कर दिया, किसी चिप पे अगर आपने सॉफ्टवेयर डाल दिया, जैसे मैंने डाल दिया बायस सॉफ्टवेयर इस चिप पे, तो किसी हार्डवेयर चिप पे अगर कोई सॉफ्टवेयर डाला जाए उस हार्डवेयर को कंट्रोल करने के लिए, तो उसे कहते हैं firmware software. Any software which is attached to the hardware for controlling That hardware is called firmware software. Hardware को कंट्रोल करने के लिए किसी चिप पे सॉफ्टवेयर डाल दिया जाता है तो उसे कहते हैं फर्मवेयर। जैसे आपने देखी थी रोबोट फ़िल्म आई थी चिट्टी रोबोट, तो उसमें चिप पे सॉफ्टवेयर डाला जाता है। अच्छा वाला सॉफ्टवेयर डाल डालते हैं तो रोबोट अच्छे काम करता है, और जब उस पर बेकार वाला सॉफ्टवेयर डाल दिया जाता है चिप पे तो वो क्या होता है, दुष्ट प्रवृत्ति के काम करता है, ठीक है, विनाशकारी काम करता है। तो सॉफ्टवेयर के हिसाब से हार्डवेयर कंट्रोल होता है। तो पहले जो डाला जाता था वो चलता था बायस, अब भी चल रहा है कहीं कहीं पे, तो अब नया एक और आ गया यूईएफआई। तो रोम चिप पे पहले कौन सा प्रोग्राम चलता था, बायस, बायस चलता था, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम ये चलता है। अब इसकी जगह पे कहीं कहीं पे यूईएफआई डाला जाता है जिससे बूटिंग टाइम कम हो जाए। बूटिंग टाइम मतलब जल्दी से Computer स्टार्ट हो जाए। बूटिंग टाइम का मतलब होता है बटन दबाया, विंडोज लिखा आ रहा है, फिर बूट हो रहा है Computer, मतलब हार्ड डिस्क से और रैम में आपका ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो रहा है, तो उसे क्या कहते हैं, बूटिंग कहते हैं। तो बूटिंग में पांच मिनट लगते थे जैसे बायस से। ये वाला ये क्या करता है, नया फर्मवेयर सॉफ्टवेयर जो रोम चिप पर डालते हैं तो इससे दो मिनट में तीन मिनट में ही बूटिंग हो जाती है। तो बूटिंग टाइम को कम करने के लिए नया फर्मवेयर सॉफ्टवेयर रोम चिप पे कौन सा डाला जा रहा है, UEFI, unified extended firmware interface, unified extended firmware interface. और पहला वाला कौन सा है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो Computer को स्टार्ट करने वाले प्रोग्राम कहां पे स्टोर होते हैं, रोम चिप पर। तो रोम चिप पे पहले क्या होता था कि पहले रोम चिप को जब बनाते थे मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे ही चिप को जब Computer में लगाते थे तो प्रोग्राम डाल दिया जाता था बना के चिप पे, उसको बाद में कोई भी मिटा नहीं सकता था, ना कोई नया लिख सकता था, केवल रीड कर सकते थे, इसलिए उसे कहा जाता था रोम, रीड ओनली मेमोरी। तो आज भी रोम अगर लगी हुई है तो इसका मतलब रीड ओनली मेमोरी, केवल रीड कर सकते हैं, उसके प्रोग्राम को बदला नहीं जा सकता। उसके बाद में फिर रोम का नया रूप आया पी रोम। तो पी रोम में क्या होता है, programmable read only memory. ROM chip पर लिखे प्रोग्राम को मिटाकर इरेज करके और नया प्रोग्राम हम राइट कर सकते हैं, उसे बोलते हैं पी रोम कहते हैं, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अब पी रोम के दो टाइप होते हैं, ई पी रोम और E E P ROM, erasable programmable read only memory. इस प्रकार की रोम चिप को अल्ट्रावायलेट रेज जो होती हैं सूर्य की, उसके संपर्क में लाते हैं और उससे क्या होता है, रोम चिप पे जो प्रोग्राम है उसको इरेज कर देते हैं और नया प्रोग्राम लिखा जा सकता है। डबल ई पी रोम जो होता है, E square P ROM, electrically erasable programmable read only memory, इसमें रोम चिप को विद्युत के संपर्क में लाके और तब उसको साफ किया जाता है, फ्लश करके, और नया प्रोग्राम राइट किया जा सकता है। तो ये हमारे Computer ओं में कौन सी यूज करते हैं, ई ई पी रोम या ई स्क्वायर पी रोम भी इसे कहा जाता है, E square P ROM, electrically erasable programmable read only memory ये, ठीक है। ये इनका फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, ध्यान रखें, रोम का, रैम का, तो रोम का होता है read only memory, P ROM का होता है programmable read only memory, EP ROM का होता है erasable programmable read only memory, और ई ई पी रोम का होता है electrically erasable programmable read only memory.
अब देखिए कैश मेमोरी मैंने आपको बता दिया था, कैश मेमोरी एक हाई स्पीड मेमोरी होती है और बार बार अगर यूज लिया जाता है तो उसके अलग से एक एस रैम की एक कैश मेमोरी हम बना लेते हैं। सेकेंडरी मेमोरी स्थायी मेमोरी होती है। इसमें क्या चलता था पहले, मैग्नेटिक डिस्क चलती है। मैग्नेटिक डिस्क का मतलब चुंबकीय सिद्धांत पे जो काम करता है, ठीक है वो। तो अब इसमें बात करते हैं, मैग्नेटिक टेप एक पहला चला करता था, इसके बारे में आप कोई नहीं पूछता, ठीक है। यहां से हम बात करते हैं floppy, hard disk, CD, DVD, ये पूछा जाता है आपका। तो फ्लॉपी जो था 1973 में इसका आविष्कार किया एलन सरगट। एलन सरगट जो था उन्होंने इनका आविष्कार किया, एलन सरगट। प्रथम बार आईबीएम Computer में इसका यूज किया गया, ठीक है, फर्स्ट टाइम। चुंबकीय डिस्क है, इसमें क्या होता है फ्लॉपी डिस्क में, इसको एक फ्लॉपी डिस्क ड्राइव होती है उसमें इसको रीड किया जाता है। ऐसे चौकोर एक फ्लॉपी चला करती थी और उसको फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में डाल दिया जाता था। जो काम आज आपका पेन ड्राइव और ये इससे करते हैं, पहले के जमाने में उस टाइम पे किस पे किया करते थे, फ्लॉपी डिस्क ड्राइव में किया करते थे। जैसे सीडी आप लगाते हो सीडी ड्राइव में, ऐसी फ्लॉपी ड्राइव में फ्लॉपी लगाई जाती थी। लगभग 2006, 7, 8 तक ये चली थी, उसके बाद में धीरे धीरे बंद होने लग गई। तो इस पे फ्लॉपी डिस्क पे क्या होता है, एक माइलर प्लास्टिक की एक परत होती है। इसमें आप देखना Computer में ए ड्राइव, बी ड्राइव ये आपने देखा होगा, बट आपने कभी ये अब अब आजकल आपको देखने को ये नहीं मिला होगा कि ए ड्राइव बी ड्राइव कहाँ गया। तो आप स्टार्ट करते हो सी ड्राइव डी ड्राइव से, आप स्टार्ट करते हो सी ड्राइव डी ड्राइव, तो आपकी कोई भी सीडी खुलती है वहां पे आपका विंडोज वगैरह कहाँ पे होता है, सी ड्राइव में। आपने कभी सोचा कि ए ड्राइव बी ड्राइव कहाँ गई? तो ए ड्राइव जो होती है वो, बी ड्राइव जो होती है वो फ्लॉपी के लिए होती है, ठीक है। किसके लिए होती है? फ्लॉपी के लिए। अगर आपके में फ्लॉपी ड्राइव लगी हुई है तो आप फ्लॉपी ड्राइव की जो फ्लॉपी खुलेगी वो कहाँ किसमें खुलती है, बाय डिफॉल्ट ए ड्राइव में खुलती है। सी ड्राइव किसके लिए होती है? सीडी के लिए होती है, ठीक है। ए और बी ड्राइव जो होती है वो फ्लॉपी डिस्क के लिए रिजर्व होती हैं। अगर आपके Computer में फ्लॉपी ड्राइव लगी हुई है तो ए बी ड्राइव भी वहां पे आती थी, ठीक है। अब फ्लॉपी ड्राइव यूज नहीं करते तो सीधा सी ड्राइव से आता है, ठीक है। ये तो फ्लॉपी ड्राइव के लिए क्या होता है, ए ड्राइव जो होता है वो आरक्षित होता है। फ्लॉपी दो तरीके की होती है, माइक्रो और एक होती है कौन सी होती है, लार्ज, ठीक है। सॉरी तीन तरह की होती है, माइक्रो, मिनी और क्या है, लार्ज। माइक्रो होती है सवा तीन इंच की, मिनी होती है सवा पांच इंच की और लार्ज होती है सवा सॉरी आठ इंच की। माइक्रो होती है सवा तीन इंच की, मिनी होती है सवा पांच इंच की और लार्ज जो होती है वो होती है आठ इंच की। तो माइक्रो जो फ्लॉपी होती है उसमें 1.44 MB डेटा स्टोर किया जा सकता है। मिनी फ्लॉपी जो होती है सवा पांच इंच वाली उसमें 1.2 MB डेटा स्टोर किया जा सकता है और लार्ज फ्लॉपी जो होती है उसमें 1.2 MB डेटा स्टोर किया जा सकता है। तो मिनी और लार्ज जो होती है सवा पांच इंच वाली और आठ इंच वाली दोनों में 1.2 MB डेटा स्टोर किया जा सकता है। और माइक्रो जो छोटी वाली होती है सवा तीन इंच वाली उसमें ज्यादा डेटा आता है, कितना, 1.44 MB आता है, ठीक है। ये तो हार्ड इसको फ्लॉपी डिस्क को डिस्क जो होती है फ्लॉपी डिस्क इसको क्या बोला जाता है, डिस्कीट भी कहा जाता है, ये ध्यान रखें।
हार्ड डिस्क की बात कर लेते हैं तो हार्ड डिस्क क्या होती है? हार्ड डिस्क Computer में इसको क्या कहा जाता है? एचडीडी भी कहा जाता है। और हार्ड डिस्क जो होती है वो किसमें बटी होती है? ट्रैक सेक्टर में। मतलब हार्ड डिस्क में जो होता है वो क्या सिस्टम होता है कि ट्रैक सेक्टर में बटी होती है इस तरीके से, ये इस तरीके से। कोई भी डिस्क है वो किसमें बटी होगी? ट्रैक सेक्टर में। तो ये जैसे है ट्रैक वन, ये कौन सा है आपका ट्रैक टू, और इसके बाद में ये कौन सा है ट्रैक थ्री, इस तरीके से। फिर ये बटा रहता है किसमें? सेक्टर वन, ये सेक्टर टू, फिर ये बटा होगा किसमें? ब्लॉक्स में, ठीक है, ऐसे। तो हार्ड डिस्क वगैरह कोई भी डिस्क है वो किसमें बटी होती है? ट्रैक, ट्रैक के बाद में वो बटी होती है किसमें? सेक्टर में, और सेक्टर के बाद में किसमें बटी होती है? ब्लॉक में। और यहीं पे आपका डेटा स्टोर होता है और एक हेड चलता है वो इस पे पढ़ता जाता है, इसको रीड करता जाता है। अब हार्ड डिस्क जो होती है वो क्या होती है? सिस्टम यूनिट से जुड़ी होती है, ऑनलाइन स्टोरेज डिवाइस भी कहा जाता है। हार्ड डिस्क को Computer से जोड़ने के आधार पर चार तरीके से बांटा गया है, साटा, पाटा, एसएसडी और एससीएसआई। एसएसडी जो है इसका लेटेस्ट रूप है। एसएसडी जो है, एसएसडी में क्या होता है कि और हार्ड डिस्क में क्या होता है, एक चकती आती है, एक मोटर लगी होती है, मोटर से एक स्पेंडल घूमता है, चकती चलती है, तो उस जो डिस्क होती है वो घूमती है। एसएसडी में क्या होता है, डिस्क नहीं होता, क्या होता है इसमें एक माइक्रो कार्ड होता है आपका, ठीक है, एक उसमें आपका काम होता है, ठीक है, सॉलिड स्टेट ड्राइव में। तो ये क्या होता है, बिल्कुल स्लिम होता है, ठीक है, ये क्या होता है, बिल्कुल वेट में बहुत हल्का होता है। तो आजकल जो एप्पल के नोटबुक आ रहे हैं या बहुत लाइट वेट जो आपके लैपटॉप आ रहे हैं उनमें क्या यूज करते हैं, एसएसडी यूज करते हैं, ठीक है, हार्ड डिस्क यूज नहीं करते, हार्ड डिस्क के स्थान पे क्या यूज करते हैं, एसएसडी यूज करते हैं। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आए कि आजकल हल्के वजन में जो कम होते हैं, वेट में जो लाइट वेट जो लैपटॉप आ रहे हैं या अल्ट्रा बुक नोटबुक आ रही हैं, उनमें उनका भार कम करने के लिए हार्ड डिस्क के स्थान पर क्या यूज किया जा रहा है, तो उनमें हार्ड डिस्क के स्थान पर क्या यूज करते हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव यूज करते हैं, ठीक है। Solid state drive hard disk का एक रूप है, पर इनमें क्या होता है, एक माइक्रोचिप लगी रहती है बजाय किसके, डिस्क की, ठीक है। तो वेट क्या होता है, कम होता है इनका। तो साटा का फुल फॉर्म होता है सीरियल एडवांस्ड टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, और पाटा का होता है parallel advance technology technology attachment, और एसएसडी का होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो एसएसडी का इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखें क्योंकि ये लेटेस्ट टेक्निक है। हार्ड डिस्क की जगह पे आजकल क्या है, लैपटॉप्स में क्या आ रहा है, एसएसडी आ रहा है, तो माइक्रोचिप लगी रहती है, कोई डिस्क विस्क नहीं आती। तो एसएसडी का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, सॉलिड स्टेट ड्राइव। तो ये पूछा जाए आजकल हार्ड डिस्क के स्थान पे क्या यूज करते हैं, तो क्या आता है, एसएसडी आता है। एससीएसआई एक और टाइप होता है हार्ड डिस्क का, स्मॉल Computer सीरियल इंटरफेस। तो फुल फॉर्म आप इनका ध्यान रखें, ठीक है। ये सबसे ज्यादा स्टोरेज कैपेसिटी किसकी होती है, हार्ड डिस्क की होती है, ठीक है। सबसे ज्यादा स्टोरेज कैपेसिटी किसकी होती है, हार्ड डिस्क की होती है, ये ध्यान रखें।
मैक्सिमम कैपेसिटी की बात की जाए, मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी तो किसकी होती है? हार्ड डिस्क की होती है, ठीक है। ये ध्यान रखना है कि जो भी डिवाइसेज हैं सबसे ज़्यादा हार्ड डिस्क की कैपेसिटी क्या होती है, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी होती है। हार्ड डिस्क में डेटा रीड राइट करने के लिए रीड राइट हेड का यूज किया जाता है। हार्ड डिस्क को ट्रैक, सेक्टर और ब्लॉक में डिवाइड होते हैं। संग्रहण क्षमता सबसे अधिक होती है और वजन सबसे ज्यादा और बिजली की खपत सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। ऑप्टिकल डिस्क की अगर हम बात करें तो ऑप्टिकल डिस्क में क्या होता है, ऑप्टिकल डिस्क में रीड राइट करने के लिए लाल रंग की लेजर किरण का यूज किया जाता है। ऑप्टिकल डिस्क में क्या आता है आपका, सीडी, डीवीडी, ये जो चीजें होती हैं ये सब इसमें आती हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, वो भी ट्रैक सेक्टर और इसमें डिवाइड होती है। तो डीवीडी जो होती है, डीवीडी, डीवीडी की कैपेसिटी होती है 4.7 जीबी होती है और सीडी जो होती है उसकी होती है 700 एमबी होती है, ठीक है, ये ध्यान रखें। सीडी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क और डीवीडी का फुल फॉर्म होता है डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। तो ये पूछा जाता है एग्जाम में, ध्यान रखें। कॉम्पैक्ट डिस्क होता है सीडी, सीडी का फुल फॉर्म कॉम्पैक्ट डिस्क, साढ़े छह सौ से सात सौ एमबी तक इसकी कैपेसिटी होती है, सात सौ MB, seven hundred MB. Digital versatile disc जो होती है उसकी होती है 4.7 जीबी से लेके 17 जीबी तक होती है। अगर आप कोई सीडी बनाते हैं और आप Computer में से उसमें डेटा डाल रहे हो तो इसको कहते हैं बर्निंग करना, बर्न करना। बर्न का मतलब होता है सीडी पे अपने Computer से डेटा डालना, तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, बर्निंग करना कहते हैं, ठीक है। ब्लू रे डिस्क क्या होती है, वो एचडी वीडियोस को स्टोर करने के काम में आती है। इसका ऑप्टिकल डिस्क का एक टाइप है, लेकिन एचडी वीडियो साइज में ज़्यादा होते हैं तो सीडी डीवीडी में नहीं आते, उनसे एक्सीड करता है साइज, तो इसलिए एक अलग टाइप की डिस्क यूज की जाती है जिसे कहा जाता है ब्लू रे डिस्क, जो एचडी वीडियोस को सेव करने के काम में आती है। सिंगल साइडेड अगर ब्लू रे डिस्क है तो 25 जीबी तक स्टोर कर सकती है, और अगर डबल साइडेड है तो क्या 50 जीबी। सिंगल साइडेड का मतलब आपने सीडी देखी होगी, नीचे की सतह पे डेटा स्टोर होता है तो 25 जीबी होती है ब्लू रे डिस्क में, और ऊपरी सतह पे भी डेटा स्टोर हो रहा है तो 50 जीबी। तो ये जो ब्लू रे डिस्क होती है एक टाइप है सीडी डीवीडी के बाद में आगे का, तो 25 GB single sided, double sided है तो 50 जीबी डेटा स्टोर कर सकती है। होलोग्राफिक वर्सेटाइल डिस्क एक नया रूप चला है ऑप्टिकल डिस्क का, जिसमें 100 से लेकर सवा सौ जीबी तक आप स्टोर कर सकते हैं। सीडी रोम क्या होता है, जिसमें लिखे डेटा को केवल रीड किया जा सकता है, उसे कहते हैं CD ROM, CD compact disc read only memory. CD WORM का मतलब क्या होता है, W R M, write once read many, एक केवल एक बार राइट किया जा सकता है, write once read many. CD R W का मतलब होता है रीराइटेबल, मतलब बार बार राइट करो, बार बार इरेज करके नया हम इसमें लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है फ्लैश डिस्क। फ्लैश डिस्क का मतलब क्या होता है, लेटेस्ट जो स्टोरेज डिवाइस है जिसका प्रयोग सेल फोन, डिजिटल कैमरा आदि इनमें किया जाता है, ठीक है।
अब बात करते हैं track and sectors are related to track and sector किससे संबंधित हैं? तो ट्रैक सेक्टर किससे संबंधित है? हार्ड डिस्क से। देखिए प्रिंटर से नहीं है, माउस से नहीं है, तो हार्ड डिस्क में क्या होता है? ट्रैक सेक्टर में सीडी, डीवीडी, हार्ड डिस्क वगैरह जो भी डिस्क है वो सब किसमें डिवाइड होगी? ट्रैक सेक्टर और आपके ब्लॉक में डिवाइड होती है। निम्न में से कौन सा द्वितीय मेमोरी डिवाइस है? सेकेंडरी मेमोरी डिवाइस कौन सी है इसमें से? डिस्क है। ठीक है, कौन सा है? डिस्क। अनुक्रमिक access device means sequential device कौन सी है इसमें से? ठीक है, सीरियल डिवाइस कौन सी है? सीरियल डिवाइस। तो सीडी, डीवीडी, हार्ड डिस्क ये सब क्या है? रैंडम डिवाइस होती हैं। सीरियल डिवाइस कौन सा है? मैग्नेटिक टेप। पहले आपका जो कैसेट चला करती थी इस तरह से, तो उनमें इस तरह से चला करती थी कैसेट। तो आपको अगर number one two three four number song पे जाना है तो नंबर थ्री सॉन्ग तक आपको फॉरवर्ड करना पड़ता था। तो टेप जो चला करता था वो सीक्वेंशियल डिवाइस है, सीरियल डिवाइस है, वन टू थ्री फोर इस तरीके से। और आपका जो हार्ड डिस्क वगैरह है, सीडी, डीवीडी, ये सब क्या होते हैं? रैंडम डिवाइस होते हैं, कहीं से भी किसी भी डेटा को एक्सेस किया जा सकता है। सबसे महँगी मेमोरी कौन सी है? Cache memory. उससे कम कौन सी होती है फिर? रैम आपकी प्राइमरी मेमोरी। उससे कम फिर क्या है? हार्ड डिस्क। और इससे भी ज्यादा महँगा कौन होता है? रजिस्टर। सबसे महँगी मेमोरी कौन सी है? रजिस्टर। रजिस्टर के बाद में क्या है? Cache memory. कैश मेमोरी के बाद में रैम, और रैम के बाद में क्या है फिर? हार्ड डिस्क। ठीक है, ये। और सीपीयू सबसे जल्दी किसको एक्सेस करेगा? रजिस्टर को, उसके बाद कैश मेमोरी को, फिर रैम को, फिर हार्ड डिस्क को। तो सबसे फास्टली एक्सेस कौन सा होगा? रजिस्टर, उसके बाद कैश मेमोरी, उसके बाद में रैम और उसके बाद में हार्ड डिस्क। ठीक है, ये। तो इस तरीके से हमने पढ़ा कि मेमोरी यूनिट के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कौन-कौन से हमारे स्टोरेज यूनिट होते हैं, जीबी में, एमबी में, केबी में कैसे उनको कन्वर्ट करते हैं। एट बाइट्स मिलकर एक बाइट बनता है, चार बाइट का, चार बिट का कितना होता है? एक निबल होता है, और एट बिट का क्या होता है? एक बाइट होता है। और बिट का फुल फॉर्म क्या होता है? Binary digit. रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? रैम के टाइप क्या होते हैं? मेन मेमोरी किसे कहा जाता है? रैम को कहा जाता है। रैम जो होती है अस्थायी होती है, रोम स्थायी होती है। ये सारी चीजें हैं। सीडी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, डीवीडी का क्या फुल फॉर्म होता है, तो ये सारी चीजें आपको इसमें पढ़नी है। तो आज की क्लास में इतना ही, धन्यवाद।